चील एक ऐसा जानवर जिसकी पैनी नजर गूडे में रेंगते कीड़े को भी देख लेती है आस्मान की दुनिया का ये बेताज बादशा अपनी पूर्ती और रफदार के लिए जाना जाता है लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी चील को शिकार करते वे देखा है चील को पक्षियों का राजा कहा जाता है साथ ही कहा जाता है कि चील की नजर एक बार जिस शिकार पर पढ़ गई उसे वह अपना खाना बना कर ही रहता है तो चलिए आज के इस वीडियो में हम चील के शिकार करने के कुछ मज़्यदार वीडियो देखते हैं बस आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे उसके बाद शुरू करते हैं जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं एक बालू नदी के किनारे टहल रहा है बालू पहारी पर चड़ने लगता है और अपने घर की तरफ वापस लोटना चाहता है तब ही अचानक एक चील तेजी से भालू के सर पर हमला कर देती है वाकई क्या बहादुर चील है जो सीधे भालू से लड़ गया दूसरे वीडियो में एक भालू अपने बच्चों के साथ चील के गोसले पर हमला कर देता है चील लड़ना तो चाहती है लेकिन भालू के सामने वो कमजोर है चील अपने घोसले से उड़कर थोड़ी दूर पर जाकर बैठ जाती है जिसके बाद भालू अपने बच्चों के साथ घोसले में ऐसे बैठता है मानो वो घोसले को अपना नया घर बनाना चाहता है चील ने बिना किसी चेतावनी के जून पर काफी जूर से हमला कर दिया। जून खुद को बैलन्स करने की कोशिश करता है। लेकिन चील गुसे में एक बार फिर उस पर बुरी तरह से हमला कर देती है। जिसके बाद जून जाडियों में गर जाता है। हलाकि जून जाडियों में गिर गया है लेकिन फिर भी चील एक बार फिर जून पर हमला करती है। जैसे कि जून उसका कोई दुश्मन है और वो उसे मारना चाहता है। आपको बता दे कि वार्थॉग एक अफरेकी जानवर है, जो कि कई शिकारियों का शिकार बनते हैं, और चील भी उन शिकारियों में से एक है, जोने अक्सर अपना निशाना बनाते हैं। इस वीडियो में बेवी वार्थॉक का एक जुंड है, जो की साथ साथ चलते हुए सड़क पार कर रहा है। तबी मौका देखकर एक चील ने उन्हें जोरदार हमले का स्वाच चखा दिया। और उनमें से एक बेवी वार्थॉक को पकड़ भिलिया। बेवी वार्थॉक खुद को चील के पंजे से चुडाने की काफी कोशिश कर रहा है। लेकिन वो चील के पंजे से आजाद नहीं हो पा रहा। और देखते ही देखते बेवी वार्थॉक की मौत हो जाती है। ये सब देख कर बेवी वार्थॉग की माँ अपने बच्चे की तलाश में भाग रही है वार्थॉग से बचने के लिए, चील कुछ देर के लिए पेड़ पर चड़ जाता है और उसने वहाँ से जाने के बाद चील अपने शिकार के पास वापस लौटाता है और बेबी वार्थॉक को अपना लंच बना लेता है इस वीडियो में कुछ शिकारी अपने चील को ट्रेनिंग दे रहे हैं जिसमें वो चील को शिकार करना सिखा रहे हैं खुले मैदान में चील अपनी तेज आँखों से अपने शिकार को ढूनता है कुछ समय बाद उसे एक बेडिया दिखाई पड़ता है और वो उसका पीछा करता है बौका मिलते हैं चील उस पर हमला कर देता है देखते हैं देखते बेडिया चील की पकड में आ जाता है बेडिया खुद को चील से आज़ाद नहीं करा पाता और तभी वहाँ पर एक और चील आ जाता है और वो भी बेडिया पर हमला करता है जिसके बाद बेडिये की मौत हो जाती है कुछ देर बाद वहाँ पर श्रिकारी आते हैं और बेडिये को लेकर चले जाते हैं अपने रात के खाने के लिए इस बरफीले सीजन में भूखा चील अपने शिकार की तालाश कर रहा है तभी उसकी नजर पढ़ती है एक लोमडी पर वहाँ जो अकेले घुम रही थी कुछ देर तक चील उस लोमडी को देखता है और फिर उसके बाद वह लोमडी पर हमला करने के लिए तयार हो जाता है वह उस लोमडी का पीछा करता है जैसे ही लोमडी चील को देखती है वह तेजी से भागने लगती है चील लोमडी पर हमला करता है और लोमडी भी उस पर हमला करती है दोनों में भयंग कर लड़ाई होती है चील एक बार लोम्री पर्फर से हमला करता है लेकिन लोम्री खुद को बचाने में काम्याब होती है और वहाँ से भाग जाती है दोस्तो समुद्र के किनारे चील शिकार ढूंड रहा है कि तभी उसकी नजर एक शाक पर पड़ती है जो कि नदी के किनारे पड़ा हुआ है पहले चील को लगता है कि शाक मर चुका है लेकिन जब वह उस पर हमला करता है तो पता चलता है कि शाक अभी जिन्दा है शाक बुरी तरह से जख्मी है गहरी चोट के वज़े से शाक खुद को चील से नहीं बचा पाया और उसका खाना बन गया इतने में ही दूसरा चील आता है और दोनों चील काफी मज़े से दोपहर का लंच करते हैं इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि भूखा चील बंदरों का जुंड पर नजर रख रहा है बंदरों का जुंड फेड़ पर खेल रहा है तब ही चील देखता है कि एक बंदर अकेले बैठा है मौका देखते हैं चील उस बंदर पर हमला कर देता है बंदर की नजर जैसे ही चील पर पढ़ती है वो बहुत तेजी से वहां से दूर हो जाता है लेकिन चील एक बात फिर उस पर हमला करता है बंदर तेजी से इधर उधर भागने लगता है देखते ही देखते वो चील की नजरों से दूर हो जाता है और फिर चील उसको नहीं पकड़ पाता इस वीडियो में एक शिकार ही अपने चील को हिरन को पकड़ने की ट्रेनिंग दे रहा है हिरन काफी तीजी से भाग रहा है और चील लगातार उसका पीछा कर रहा है अचानक चील हिरन पर हमला कर देता है और वेचारा हिरन खुद को चील के पंजे से बचा नहीं पाता इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक चील नेक बिल्ली को काफी तेजी से पकड़ के रखा है बिल्ली खुद को चील के पंजे से छुडाने की कुशिश भी करती है लेकिन खुद को छुडा नहीं पाती एक और वीडियो में चील एक काले बिल्ली पर हमला करता है वहाँ पर मौझूद लोग चील के डर के वज़र से बिल्ली को नहीं बचा पाते और चील उसे अपना खाना बना लेता है काफी दिनों से भूखा चील कंगारू पर हमला करता है कंगारू को लगता है कि चील उसके साथ खेल रहा है लेकिन चील कंगारू पर एक बार फर हमला करता है जिसके बाद कंगारू भी चील पर हमला करता है और देखते हैं देखते हैं एक मज़ेदार fight हो जाती है माना जाता है कि चील और आक्टोपस में काफी भयंकर दुश्मनी होती है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक आक्टोपस ने चील को अपने जकर में पकड रखा है विचारा चील अपने आपको छुडाने की बहुत कूशिश करता है लेकिन खुद को बचा नहीं पाता तबी वहाँ पर एक आदमी चील की आक्टूपस की पंजे से छुडाने की कूशिश करता है और वह चील को छुडा देता है चील जल्दी से उड़कर नदी के किनार एक पेड़ पर बैठ जाता है चील की नजर उस चीते के बच्चे पर पढ़ती है ऐसा लगता है मानो चील को इस मौके का काफी दिनों से इंतजार हो चील मौका पाते ही चीते के बच्चे की तरफ हमला करने के लिए बढ़ता है चीते का बच्चा चील एक कर बोरी तरह से डर जाता है चील चीते के बच्चे को अपने पंजे में पकड़ लेता है और चीते का बच्चा अब उसका खाना बन चुका है आए दिन साप चील का खाना बनते रहते हैं specially पानी में रहने वाले साप उपरी सता पर तैर ना पसंद करते हैं ऐसे हैं इस वीडियो में एक साप पानी में तैर रहा है और चील अपनी तीक ही नजरों से उस साप को देख लेता है जिसके बाद वो जल्दी से जाकर उस साप को पकड़ लेता है और उसको लेकर उड़ जाता है यहाँ पर साप भी खुद को बचाने के लिए चील पर लगातार हमला करता है लेकिन फिर भी वो अपने आप को चील से नहीं बचा पाता और आकरकार चील अपने बच्चों के साथ खाना एंजॉय करती है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि एक खरगोश घास के मैदान में तीजी से इधर उधर दोड़ रहा है क्योंकि एक भूखा चील उसका पीछा कर रहा है चील बहुत ही गुस्से में है क्योंकि उसने एक हफ़ते से खाना नहीं खाया है और अचानक चील ने खरगोश पर अपना हमला कर दिया लेकिन वो खरगोश को नहीं पकड़ पाया गबराया हुआ खरगोश लगातार इधर उधर दोड़ रहा है एक बार चील उस पर फिर से हमला करता है लेकिन खरगोश अपनी समझदारी से उसको आखरी सेकंड में चक्मा दे देता है और चील नीचे गर जाता है लेकिन भूके चील ने अभी भी हार नहीं मानी है चील लगातार खरगोश पर हमला करता है तीसरा हमला किया और ये चौथा लेकिन इस बार खरगोश चील से नहीं बचपाया आखिरकार चील ने इस नन्ने से जानवर को अपने पंजों में दबू चील लिया जिसके बाद चील ने अब गहरी सांस ली और उड़ चला नीले गगन में नंबर फिफटीन इगल वसिस क्रोकोडाईल इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मगरमच ने हाली में अपने अंडे दीए हैं जिसके बाद वाँ उन्हें छुपा देती हैं तीन महीने बाद मगरमच के बच्चे अंडे से बाहरा जाते हैं और मगरमच इन बच्चों को अपने मूँ में रखकर पानी में ले जाने के लिए तयार है मगरमच अपने बच्चे को पानी में ले जाता है चील मगरमच के बच्चे को अकेला देखकर उस पर हमला कर देती है बेचारा चोटा सा मगरमच चील के पंजे से खुद को बचा नहीं पाता और वह चील की पकड़ में आ जाता है जैसे ही मगरमच की माया देखती है वो अपने बच्चे की मदद करने की कुशिश करती है लेकिन चील तब तक काफी तेजी से उड़कर निकल जाता है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक कुटे का बच्चा मैदान पर दोड़ रहा है और चील उसका पीछा कर रही है लेकिन उस नन्ने से जानवर को लगता है कि चील उसके साथ खेल रहा है शायद उस नन्ने से जानवर को ये नहीं पता था कि वह चील के एक वार में ही उसके खाने में बदल सकता है उस कुटे के खिसमत शायद अच्छी थी क्योंकि सही समय पर एक आदमी आकर कुटे को बचा लेता है एक दूसरे वीडियो में आप देख रहे होंगे कि एक कुटे के बच्चे चटान के बास खेल रहे हैं उनकी माँ अपने बच्चों के लिए खाने की तलाश में है और उनको छोड़कर कुछ दूर निकल गई है जिसके बाद चील जो की काफी देर से मौके का इंतजार कर रही थी अब वह मौका उसे मिल गया है और वो उड़कर सीधे कुटे के बच्चे के बच्चे के पास आती है अचानक चील ने कुटे के बच्चे पर हमला किया और एक बच्चे को वो अपने पंजे में दबोच लेती है जैसे ही कुटे की मा या देखती है वो अपने बच्चे को बचाने के लिए तेजी से दौरती है लेकिन अपसूस चील उस बच्चे को लेकर उड़ चुकी थी और बहुत देर हो गई थी क्योंकि चील तक पहुचना उसके माह के लिए नाममकन था इगल वसेज माउंटेन गोट माउंटेन गोट स्तंधारी होती है जो ग्यामतोर पर चटानों पर देखा जाती है ये प्रजाती जादातर वेश्टन नौर्थ अमारिका में मिलती है जसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि बकरियों का एक जुन पहाड पर जा रहा है साथ उसी समय एक भूखा चील उड़ रहा है अपने लिए भूजन की तालाश में चील ने बकरियों का जुन देखा और जुन पर हमला किया सभी बकरियां वहाँ डर से भाग जाती है लेकिन एक बकरी का बच्चा अपनी मां से अलग हो जाता है चील बिना हलचल के उस पर हमला कर देती है बकरी का बच्चा चील का खाना बन चुका है दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही ऐसी ही मज़ेदार शिकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन बटन क्लिक करें साथ ही कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इसमें सबसे मज़ेदार वीडियो कौन सा लगा दोस्तो आपके स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही है जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें